Hello hi and welcome to everyone. Kamal की तरफ से सभी को नमस्कार। Indian Defence Academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम सैनिक स्कूल कुंजपुरा की प्रीवियस ईयर की जो कट ऑफ बनी हुई थी उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। साथ ही हम इस साल की जो एक्सपेक्टेड आपकी कट ऑफ बनने वाली है उसके बारे में भी जरूर बात करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो कट ऑफ है ये सैनिक स्कूल कुंजपुरा के द्वारा ही रिलीज की गई जो Official cut off है। Indian Defence Academy की हमेशा कोशिश रहती है कि आपको जो भी जानकारी दी जाए वो ऑफिशियली होनी चाहिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि एससी कैटेगरी की जो कट ऑफ रही है वो मेन लिस्ट के लिए 199 रही है और जो वेटिंग लिस्ट है वो 190 रही है। अब मेन लिस्ट और वेटिंग लिस्ट यहाँ पर अलग अलग बनी हुई है। मेन लिस्ट से और वेटिंग लिस्ट का जो कैंडिडेट है जो मेन लिस्ट में तभी आ सकता है जब मेन लिस्ट का जो कैंडिडेट है कोई अपनी सीट छोड़ता है या फिर किसी कारण से वो सैनिक स्कूल के द्वारा आउट किया जाता है, तो तभी जो है आपकी वेटिंग लिस्ट से मेन लिस्ट में कैंडिडेट आ सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपकी एसटी कैटेगरी की जो कट ऑफ बनी थी वो 172 मेन लिस्ट के लिए और आपकी 105 थी वो वेटिंग लिस्ट के लिए कैंडिडेट यहाँ पर सिलेक्ट हुआ था। साथ ही डिफेंस की जो होम स्टेट के जो कैंडिडेट थे 253 कट ऑफ बनी थी और जो आपके डिफेंस के अदर स्टेट के जो कैंडिडेट थे वहाँ उनकी टू टू थर्टी नाइन यहाँ पे कट ऑफ बनी थी। वेटिंग लिस्ट की कट ऑफ भी आप साथ साथ देख सकते हैं। जर्नल के जो होम स्टेट के जो कैंडिडेट थे उनकी जो कट ऑफ बनी थी 266 बनी थी। अब यहाँ पर हम अदर स्टेट के जो जनरल कैंडिडेट थे उसमें उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश और राजस्थान की जो कट ऑफ है वो आपके सामने है। जैसे उत्तर प्रदेश की जो कट ऑफ रही है आपकी 260 रही है और जो बिहार की है 267 रही है, मध्य प्रदेश की 262 रही है और राजस्थान की 261 रही है। Same as it is waiting list की जो शीट है वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर इस वाला जो हमारी कट ऑफ की ये वाली शीट है इसके अंदर भी हमारी ओबीसी की जो कट ऑफ है वो नहीं दी गई है। तो मैं आपको यहाँ पर भी बताना चाहूँगा, चाहे वो सिक्स क्लास हो चाहे वो नाइन्थ क्लास हो, ओबीसी कैटेगरी की जो कट ऑफ बनती है वो जो जो हमारा जनरल कैटेगरी का जो कैंडिडेट रहता है, होम जनरल कैटेगरी का जो कैंडिडेट रहते हैं उससे पाँच या दस मार्क्स ही कम ज़्यादा रहती है। तो जैसे यहाँ पर 266 जो कट ऑफ रही है होम स्टेट के जनरल कैंडिडेट की रही है सिक्स क्लास में, तो हो बस इसमें जो डिफरेंस रहेगा 255 तक रहेगा, इससे ज़्यादा कम ओबीसी कैटेगरी के लिए नहीं रहेगा। तो 10 या 11 नंबर का जो डिफरेंस रहता है। तो हम अगर जो नाइन्थ क्लास की बात करें तो एससी कैटेगरी के लिए जो मेन लिस्ट में कैंडिडेट सेलेक्ट हुआ था वो 302 नंबर पर सेलेक्ट हो गया था और जो वेटिंग लिस्ट का कैंडिडेट था वो दो नंबर पर हुआ था। एसटी कैटेगरी में 230, जो हमारा डिफेंस होम स्टेट का जो कैंडिडेट रहा था वो 332 नंबर पर यहाँ पर सिलेक्ट हुआ था। और डिफेंस अदर स्टेट का जो कैंडिडेट था वो 308 नंबर पर सिलेक्ट हुआ था। और जो हमारे जनरल जो कैंडिडेट था होम स्टेट का उसको वो 332 नंबर पर सिलेक्ट हुआ था। जनरल अदर स्टेट का जो कैंडिडेट है वो 318 नंबर पर सिलेक्ट हुआ था। अब इसमें भी 2020 की जो ये कट ऑफ है इसके अंदर भी जो हमारा ओबीसी कैटेगरी का कैंडिडेट है उसकी कट ऑफ नहीं दी गई है। तो आपका जो जनरल होम स्टेट का जो कैंडिडेट रहा है 332 नंबर पर सेलेक्ट हुआ था, तो यहाँ पर हो सकता है कि जो हमारा ओबीसी कैटेगरी का कैंडिडेट है वो 320 या 325 नंबर पर सेलेक्ट हुआ हो। तो अब हम बात करते हैं 2021 की कट ऑफ के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को पता है जो कट ऑफ है वो डायरेक्टली जो हमारा एग्जाम होता है उस पर डिपेंड करती है। अगर जो आपका एग्जाम टफ है तो जो कट ऑफ है वो डाउन जाएगी, और जो एग्जाम इजी है तो कट ऑफ ऑब्वियसली बात है वो हाई जाएगी। तो इस साल का 2021 का जो आपका जो एग्जाम पेपर आया था वो मॉडरेट लेवल का था, ना तो ज़्यादा था और ज़्यादा मुश्किल था और ना ही ज़्यादा आसान था। तो इस साल की जो कट ऑफ है वो भी मॉडरेट लेवल की बनने वाली है। और कोरोना काल के अंदर बच्चे ज़्यादा तैयारी जो अपने घर पर नहीं कर पाए थे, तो हो सकता है कि इस साल की जो कट ऑफ है जो पिछले साल की कट ऑफ है उससे 10 या 15 मार्क्स ही कम ज़्यादा हो, इससे ज़्यादा जो डिफरेंस है वो नहीं आएगा। जैसे 199 पर एससी कैटेगरी का बच्चा सिक्स क्लास के लिए सिलेक्ट हुआ था प्रीवियस ईयर, तो इस साल हो सकता है कि 185 तक जो जो कैंडिडेट है वो फाइनल सिलेक्शन ले जाए। और एसटी कैटेगरी में अगर जो 172 पर प्रीवियस ईयर कट ऑफ लेकर गया था बच्चा सिलेक्शन, तो इस साल हो सकता है कि जो बच्चा है वो 160 पर कट ऑफ जो है फाइनल सिलेक्शन ले जाए। और हो सकता वैसे ही जो जनरल होम स्टेट का जो कैंडिडेट है सिक्स क्लास में 266 पर यहाँ पर सिलेक्शन लेके गया था, तो इस बार हो सकता है 255 तक जो बच्चा है वो सिलेक्शन ले ले। तो ऐसे ही हम अगर जो हम नाइन्थ क्लास में जाते हैं तो same as it is five to ten marks का जो डिफरेंस है इस बार भी आपका पड़ने वाला है। तो अभी के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, Indian Defence Academy के साथ जुड़े रहें। Jai Hind, Jai Bharat, वंदे मातरम।